Anjali kitchen cook में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए बना के लाई हूँ मिनी चोको लावा। देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना, जितनी ये देखने में अच्छी उतनी टेस्टी रेसिपि है। बच्चों को पसंद आने वाली रेसिपि है। बर्थडे पार्टी हो आप उसमें भी बना सकते हैं, बच्चे की बर्थडे पार्टी में। तो काफ़ी टेस्टी रेसिपि है, काफ़ी कम समय में बन जाती है, काफ़ी कम सामानों में भी बनती है। तो चलिए देखते हैं मैंने इसे कैसे बनाया। मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। देखिए यहाँ पे मैंने एक बर्तन में एक कांच का बाउल रख लिया है। इस बाउल में हम यहाँ पे देखिए दो मैंने दस रुपये वाली डेयरी मिल्क ली हुई है, इसे हम डाल के मेल्ट करेंगे। इसे अब इस तरह से हम कंटिन्यू चलाएंगे और मेल्ट करेंगे। देखिए हमारी chocolate मेल्ट हो चुकी है। इसमें हम लगभग एक चम्मच दूध डालेंगे। अच्छे से इसमें हम मिला के चलाते रहेंगे कंटिन्यू। हमारा chocolate अच्छे से मेल्ट हो चुका है। इसे दो मिनट के लिए अब हम और चलाएंगे। देखिए मैंने गैस की फ्लेम को अब बंद कर दिया है। अब इसे हम नीचे यहाँ पे देखिए मैंने पाँच रुपये वाली टाइगर बिस्किट ली हुई है। इन बिस्किटों को हम ग्राइंडर जार में डालेंगे और इसे ग्राइंड करेंगे। देखिए पहले इन्हें हम तोड़ के इस तरह से इसमें डाल देंगे। देखिए मैंने इसे ग्राइंडर जार में डाल दिया। इसे अब हम महीन पीस लेंगे। देखिए मैंने इसे महीन पीस लिया है। इसे एक बाउल में हम निकाल लेंगे। देखिए मैंने इसे एक बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें हम दूध मिलाएंगे। यहाँ पे हाफ कप दूध लिया हुआ है, इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके मिलाएंगे। इस तरह से इसमें हम दूध मिलाते जाएंगे। फिर मैं इसमें थोड़ा सा दूध दे रही हूँ। इस तरह से देखिए कंटिन्यू से हम चलाते रहेंगे इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो मेरा थोड़ा सा दूध और बचा हुआ है, हाफ कप दूध लिया था, उस हाफ कप दूध में थोड़ा सा दूध बचा हुआ तो वो भी इसमें अब हम मिला देंगे। अब इसे भी इस तरह से कंटिन्यू चलाते रहेंगे। एक अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट हमें इसे बनाना है। मैंने इसे इसे बना लिया अच्छे से। इस तरह से देखिए कितना स्मूथ बैटर बना है यह। इस तरह से देखिए ये चम्मच से जब हम इसे गिराएंगे ना तो काफ़ी आसानी से आराम से इस तरह से गिरेगा। देखिए तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब आगे की हम प्रोसेस करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने एपी का सांचा लिया हुआ है, इसमें हम ऑयल लगा देंगे पहले। इसी में आज हम आपको मिनी चोको लावा बनाने वाले हैं। इस तरह से बढ़िया से इसमें हम चारों तरफ लगा लेंगे सब में। अब हमने जो ये बैटर बनाया था वो इसमें हम डाल देंगे। इस तरह से हम सब में लगभग एक चम्मच, आप ये जो चम्मच देख रहे हैं ना मेरे पास इतनी सी चम्मच, एक चम्मच भर के ये लग जा रही है, पर इतना ही डालना है। और थोड़ा सा हमें खाली स्पेस छोड़ना है क्योंकि इसमें फिर हम chocolate भी डालेंगे, फिर से ये बैटर हमें डालना है, इसलिए इस पहले हम आधी आधी इसे डालेंगे।
तो देखिए इसमें मैंने सबको डाल दिया है। सारी वाले खंड में आप देख रहे हैं कि हमने घोल को डाल दिया है। अब हम यहाँ पे chocolate जो हमने मेल्ट किया था वो थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालेंगे। तो देखिए इसमें हमने सबको मेल्टेड chocolate डाल दिया हुआ है। अब इसके ऊपर से फिर हम हाफ हाफ चम्मच इस chocolate के ऊपर से ये घोल जो हमने बैटल बनाया था वो डाल देंगे। तो देखिए मैंने सारे को इसमें डाल दिया, हाफ हाफ चम्मच करके हमने ऊपर से डाल दिया। इसे अब हम गैस में इसे अब हम देखिए इसे मैंने गैस में रख दिया है। मैंने गैस के फ्लेम को लो में रखा हुआ है। अब इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए इस तरह से ढक देंगे बेक होने के लिए। तो देखिए पाँच मिनट हो गए हैं हमारे, ये बेक हो चुके हैं चोको मिनी लावा। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए किस तरह से कितना ये अच्छा बना है या कंप्लीट हो चुका है। इसे अब एक प्लेट में हम निकाल लेंगे।
देखिए मैंने एक प्लेट में मिनी चोको लावा को निकाल लिया है। मैं आपको इसको तोड़ के भी दिखाऊंगी कितना यह ज़्यादा क्रीमी, कितना यह अच्छा बना है। ये देखिए कितना सारा क्रीम है इसके अंदर, chocolate है। देखिए अगर आपको यह मेरा मिनी चोको लावा वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।